शनी जो है दो हजार तेईस में कुम्बरासी में आ चुके हैं और दो हजार चोविस में पूरे बरस बर्वक कुम्बरासी में ही विराजमान रहे हैं शनी को न्याय का देवता कहा जाता है शनी को कर्म का फल देने वाला प्रह कहा जाता है शनी को पापी और प्रूर गहवी माना गया है लेकिन ऐसा नहीं है कि शनी हमेशा अरवेक्टी के लिए असोफल देने वाला ही हो शनी जवरदस्त तरीके से शोफल देने वाला भी बन जाता है यदि वो किसी राजा को रंक बनाता है शनी इस प्रकार का ग्रह है कि वो रंक को राजा बनानी की भी खमता रखता है 2024 में पुम रासी में शनी रहेंगे मेश ब्रस मितुन शिम और कन्या इन रासी वालों के लिए आत्म सम्मान में बद्धी मान सम्मान में बद्धी आत्म विश्वास में बद्धी नोख भी में लाव, केरियर में उनको फाइदा, जो व्यापार वहुसाई कर रहा है उनको भी फाइदा रहेगा, धनकी स्थिती में उनकी सुधार होगा, इसके साथ भूमी संबंदित एदि उनने पहले से कोई नवेश करके रखा है, क्या भूमी संबंदित में कोई नवेश करते हैं उस नवेश्य में इनको फायदा होगा धार में कादियों की प्रवत्ती उनकी बढ़ेगी धार में कादियों में उनका मन लगेगा थियां जाह सिय। impression करेंगे मेश रासी के लिए विसेच है कि यात्रा का योग बनायेगा, घिजर्श राशी के लिए जो है, ये किसी नए कार की सुरुवात करेगा। मित्वन और सिम्रासी के जातक हैं यदि वे जातक शिक्षा के छेत्र से जुड़े हुए हैं वह अध्यार्थी हैं या वह सिक्षक हैं तो ऐसे मित्वन और सिम्रासी के जात्रों के लिए शिक्षा के छेत्र में उनको बहुत जबरदस्त सफलता प्रदान कराने वाला रहेगा कन्या रास्री वालों को आर्थिक रूप से नोक्री प्याजी में लावत हो रहेगा इस तर्णी के करण कन्या रास्री वाली की स्वास्पने कुछ नरम गरम सा बना हो रहेगा